हेलो नर्सिंग स्टूडेंट, आप लोग कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है बीएससी नर्सिंग एवं बी फार्मा, बीपीटी और बीओटी के लिए काउंसलिंग लेटर की समस्या आ रही थी, तो उसका हमने समाधान निकाल लिया है। तो इसलिए वीडियो एंड तक देखिए, ये ब्रेकिंग न्यूज़ है। अगर आप आपने ये वीडियो अगर मिस कर दिया तो आपका एडमिशन रोक सकता है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिए, क्या पता आपका एडमिशन हो जाए 2020 इस बार बीएससी नर्सिंग में। तो वीडियो एंड तक देखते रहिए, क्योंकि आज का वीडियो हम आपके लिए बहुत स्पेशलिस्ट बनाने वाले हैं, क्योंकि हमने अभी कुछ देर 15-20 मिनट पहले इसकी न्यूज़ देखी है, इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों को इसकी जानकारी दे देते हैं। तो my name is Kishan kumar और आप देख रहे हैं Krishna Etawah YouTube channel. इस चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ रेड आइकन को दबाकर जिस पर सब्सक्राइब लिखा है उसे दबाकर बटन दबा दीजिए, जिससे कि हमारा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक का बटन है उसे लाइक कर दीजिए, और कमेंट नहीं किया है, अगर कोई दिक्कत आए प्लस या कोई आपको कंफ्यूजिंग आए किसी भी कोर्स से रिलेटेड या कोई प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट ज़रूर करें और अपने दोस्तों को भी इन्फॉर्म कर दें, क्योंकि इसकी लास्ट डेट यानी कल तक है, यानी पंद्रह तारीख तक है। पंद्रह तारीख आप समझ सकते हैं, यहाँ पर पंद्रह तारीख यानी पंद्रह दिसंबर, आप समझ सकते हैं ना, पंद्रह दिसंबर इसकी लास्ट डेट है। क्योंकि काउंसलिंग अब हमें नहीं लगता कि B H U B S C nursing की, B P T, B pharma और बी ओ टी की काउंसलिंग करवाएगा। तो ये आज का वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इसमें टोटल शेड्यूल क्या है। तो सबसे पहले शेड्यूल की तरफ चलते हैं, उसके बाद हम आपको कुछ इम्पोर्टेंट जानकारी देंगे। जैसा कि हमने डाउनलोड करके रखा है पिछला ही रिकॉर्ड, क्योंकि ये भी आप लोग देख लीजिए, क्योंकि आप लोगों को पता है कि ये है सेकंड राउंड काउंसलिंग की पंद्रह तारीख यानी पंद्रह दिसंबर को, जो कि final evaluations of college college for second counselling letter. इस और हम आपको इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि काउंसलिंग कैसे कैसे डाउनलोड करें काउंसलिंग लेटर अपना, तो हम आपको ये भी बताएंगे। इससे पहले ये जानकारी जान लेते हैं। तो इसमें ये दे रखा है इन्होंने सेकंड राउंड काउंसलिंग के बारे में, जिसमें दे रखा है कि जनरल और ओबीसी एससी इनके लिए एक भी सीटें इसमें नहीं रखी हैं, मतलब बीएससी नर्सिंग कोर्स में आप नहीं सीटें आपकी बची हैं, यानी फुल हो चुकी हैं। जैसे एसटी देख रहे हैं तो इस प्रकार की सीटें यहाँ पर बची हुई हैं एससी वो सॉरी एसटी कैंडिडेट के लिए। अगर आपको जैसे बीएससी नर्सिंग में नहीं मिलता है तो आप बी फार्मा में भी अप्लाई कर सकते हैं, यानी जिस पे इस हिसाब से आप लोग देख रहे हैं ना यहाँ पर, जैसे अगर आप मतलब अगर आपसे मार्क्स सतहत्तर हैं, यानी सतहत्तर अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, सतहत्तर मार्क्स हैं तो आपका एडमिशन हो जाएगा बी फार्मा में। अगर सतहत्तर से थोड़ा कम है यानी सत्तर तक है तो भी आपका हो जाए, क्योंकि वहाँ पर स्टूडेंट बहुत कम जाते हैं, इसलिए मेरा मानना है तो आप वहाँ पर अटेंड रहिए। जैसे ही कोई समस्या आती है तुरंत जुगवा दीजिए, एडमिशन मतलब करवा दीजिए आप अपना। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं अपनी स्थिति इस प्रकार। अगर आपको अगर बी फार्मा नहीं मिलता है तो बी ओ टी भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, B bachelor of optometry, optometry technician मतलब टेक्निक, मतलब इससे ये होता है, ये साढ़े चार साल का कोर्स होता है, इसमें आँखों के बारे में स्टडी ऑफ आइस होता है। ये भी बेस्ट कोर्स है, इस पर भी आपकी हंड्रेड परसेंट जॉब के चांसेस होते हैं। और बी पी टी ये भी बहुत है, क्योंकि इसमें भी लाखों रुपए लग जाते हैं बी ओ टी करने में, और इसमें भी लाखों रुपए खर्च हो जाते हैं अगर आप प्राइवेट से करते हो। अगर गवर्नमेंट मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। मेरा यही मानना है कि आप तुरंत इसमें एडमिशन ले लें। तो अब चलते हैं काउंसलिंग लेटर की तरफ। काउंसलिंग लेटर कहाँ से डाउनलोड होगा, तो आपको हालांकि फॉर्म जीरो की वेबसाइट पर आना है। सबसे पहले फॉर्म जीरो की वेबसाइट पर, जैसा कि हम आपको यहाँ पर देख रहे हैं फॉर्म, फॉर्म जीरो की वेबसाइट यहाँ पर आपको पता ही होगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को पता नहीं है, क्योंकि किसी किसी स्टूडेंट ने तो वहाँ से आई एम एस की वेबसाइट से अप्लाई किया है। तो हम आपको इस, इस वेबसाइट की लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जहाँ से आप लोग तुरंत आपको, तो यहाँ से आप लोग नीचे आएंगे तो यहाँ पर, यहाँ पर ये लिखा है सेकंड का राउंड, वो यहाँ पर लिखा है, हम आपको पढ़ के सुनाते हैं। Counselling 2020 round second announcement 15 दिसंबर 2020। तो यहाँ पर लिखा है BSc nursing counselling letter, B pharma counselling letter, BOT counselling letter एवं बीपीटी काउंसलिंग लेटर। तो यहाँ पर जैसे बी bsc nursing वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। तो आपको हालांकि ड्राइव के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जैसा कि आपके ऑप्शन आएगा, आपको क्रोम पर नहीं करना है। जब आप ड्राइव के ऑप्शन कर देंगे तो आपको इस प्रकार की हमारी, हमारी जो मेल आईडी है वो खुलकर आ जाएंगे, बट आपको इसमें कोई तो इस पर आ जाएगा। तो आपको यहाँ से ओके कर देना है। जब ओके कर देंगे तो आपके सामने इस प्रकार का पीडीएफ खुलकर आ जाएगा, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। तो यहाँ पर इसमें लिखा है, ये है एप्लीकेशन पत्र, यहाँ पर लिखा है, मतलब आपको इसके थ्रू भी एडमिशन मिल जाएगा, जैसे आपका काउंसलिंग नहीं हुआ है, मतलब काउंसलिंग लेटर नहीं आया। तो यहाँ पर लिखा है Banaras Hindu university official of director institute of medical science, मतलब ये डायरेक्ट होगा। तो लिखा है टू द एप्लीकेंट, सब्जेक्ट है, मतलब इसका विषय है कि admission to first year BSc nursing course 2020-21। Dear application applicant, मतलब जो जो मतलब वहाँ के डीन सर है ना, उनके पास ये जाएगा। तो I am please of the inform of the on the basic of the result, मतलब हमारा रिजल्ट आ गया, but BSc BSc nursing final result test on the, मतलब इस तारीख को हमने रिजल्ट दिया था। और the for the admission of BSc nursing cash course has been places to provision selected, मतलब मैं सिलेक्टेड हूँ बट हमारा जो काउंसलिंग लेटर आया नहीं है। तो आप ये भी इस प्रकार का ये आप लेकर जा सकते हैं इसकी फ़ोटोकॉपी। तो यहाँ पर हम आपको यहाँ पर कुछ इन्होंने वो दे रखे हैं अपने क्या क्या यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स ले आने हैं वो भी हम आपको पढ़ दे सकते हैं। टेन प्लस टू क्वालिफाई, पचास परसेंट मार्क्स, यूनिवर्सिटी इंग्लिश, इस प्रकार का आपको होना चाहिए। प्लस इसमें application has be upload before the admission community the institute of पंद्रह बारह मतलब पंद्रह दिसंबर एट ग्यारह बजे, ग्यारह बजे आपको officer of the director institute of medical science Banaras Hindu university यहाँ पर इट विल बी, यहाँ पर अभी हम आपको सुनाते हैं, it will be followed by the medical exam it case we fail to upon before the admission community and पंद्रह मतलब पंद्रह दिसंबर for admission will not be consider you are directed to report and नौ बजे। और new lecturer theatre complex I M S B H U document verification, मतलब इसमें ये लिखा है कि आप रिपोर्ट कर देंगे जाकर डायरेक्ट वहाँ पर नौ बजे रिपोर्ट कर देंगे तो आपको लेक्चरर रूम में आई एम एस की जो institute of medical science B H U में है ना, तो उसकी वहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई के लिए आपको तुरंत बुलाया जाएगा जब आपको वहाँ से आपकी मतलब आपको परमिशन मिल जाएगी। तो आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, high school inter marksheet plus self attend to photos, मतलब जो फ़ोटो आपकी खींची होनी चाहिए, plus six copies passport size photo, मतलब हम मैंने आपको बोला था पिछली वीडियो में कि आपको बीस फ़ोटो हमेशा अटेंड रखनी है, जो कि आपको पता है। तो इसमें ये लिखा है transfer management certificate of the institute university of board of last attend, provisional provisional admit card, जो आपको एडमिट कार्ड दिया था तो उसकी फ़ोटोकॉपी और वो ओरिजिनल भी ले जाना है आपको, प्लस फ़ोटोकॉपी अपने पास रख लेनी है जो कि बाद में आपको। और caste certificate original S C S T के लिए, और caste certificate original O B C non creamy layer, यहाँ पर ये दे रखा है नॉन क्रीमी मतलब छः महीने से पुराना नहीं होना चाहिए, खासकर ओबीसी के लिए। अगर कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपका छः महीने से पुराना है तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ई डब्ल्यू एस अगर सर्टिफिकेट है तो आप E W S certificate original लेकर जाएं वहाँ पर। तो यहाँ पर देख रहे हैं the female candidate to advise to bring the opportunity बारह सौ रुपये cash to cover of the fees hostel the time of admission at will be candidates to advance to approximately आठ सौ cash and hostel faculty to available for the female student, मतलब फीमेल स्टूडेंट के लिए बारह हज़ार रुपये आपको ले जाने हैं, सॉरी बारह सौ नहीं बारह हज़ार रुपये प्लस कैश ले जाने हैं, प्लस आपको आठ हज़ार रुपये कैश ला जाने, जो कि hostel faculty is available for only female student, मतलब ये सिर्फ हॉस्टल फैकल्टी ओनली फीमेल के लिए है बट बॉय के लिए नहीं है। The admission process my go be two day horns of request to come compare the make your the arrangement of the stay of Banarasi.
तो आई होप ये नोटिफिकेशन आपको समझ में आ गया होगा। अगर नोटिफिकेशन अच्छा, अगर ये जानकारी आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अगर जानकारी अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते जाएं, जिससे कि आने वाली ऐसी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को लाइक जरूर कर दें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.